बेटा आज हम लोग पढ़ेंगे एक्साइज 7.7 इस्पेशल जो फॉर्म थी तीन उन पर बेस्ट बस आपको जस्ट फॉर्मूले में बैलू पूट करना है देन यू गॉट अंसेट ठीक है बहुत असान है एक्साइज ज़रा देखें कोश्चन नमा वान इधर देखें आप इसको फॉर को क्या लीतर दि ग्रावान जिन पहें फीरल प्शोर्म में अपने एं फॉर्मूले में पढ़ ल्यामर आपको स्क्वाइर बाई एक्स अपोने साइन इन्वार्स एक्स अपोने साइन इस इस यूर आंसर बस जश्ट विटा आपको फॉर्मुले में बैलू पुट करना धैन यू गॉट आंसर आपने देखा इसमें आपको कोई फाल लगाना पड़ा कुछ भी नहीं करना पड़ा और आंस कैंसल कर देंगे तो यह आजागा टू और थोड़ा सा सुन्दर हो जाएगा अगर आप ऐसे लेखेगा यह टू स्क्वार फॉर माइनस एक्स स्क्वार यह हो जागा टू साइन इन्वार्स एक्स बाई टू प्लस सी ठीक है अगर बिटा यह आगए तो अगला कुश्चन द लेगा फोर कैंसे डिगा तो क्या हो जागा वन माइनस एक्स स्क्वार यहिना बिटा कि रेकार यहन्ट बहुत है और इस स्कुवार निकलेगा तो तो वहार आएगा और इसको क्याले सकता है 1 by 2 का whole square minus x square into dx बैटा a square minus x square इसका format क्या होता है x by 2 ये same same ऐए formula 2 को बहाँ निकालने बस यहाँ एक ही value क्या रख दें 1 by 2 x by 2 और इसको as it is copy कर दें 1 by 2 minus x square ठीक है और बैटा ये plus होगा a square by 2 1 by 2 का whole square by 2 sine inverse x upon a और इसको ब्रेकेट 1 plus c देखें जहाँ जहाँ मैंने 2 लिखा था बहाँ माहाँ मैंने क्या लिख दिया 1 by 2 बाखी सब यह ही है ये 2 का multiple होगा तो ये x हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बिटा 1 by 4 minus x square और ये क्यतना हो जाएगा 1 by 4 और ये 2 से multiple 1 by 8 और sine inverse 2x plus c ठीक है इस इस योर आंसर अगला कुछ्च्छन देखें ठीक है बेटा और ये आपका आंसर ये 2 x y 2 to cancel ये 2 इसे cancel ये बिटा ये 4 होगा ये 2 का multiple होगा नए 2 to cancel होज़ेगा 1 by 2 is 4 8 नहीं आएगा ठीक है बिटा ये 2 का multiple करना था नहीं 1 by 2 तो 1 by 4 होज़ेगा और 2 से 2 एक cancel होज़ेगा तो 1 by 4 होगा 1 by 8 नहीं नहीं बागी सब को सही है देखें ठीक पर अगला question देखें पिछले question में थोड़ा सांतर है इसको आपको completing square से बस थोड़ा से solve करना पड़ेगा बागी सारी चीज़ें आसानी होंगी देखें इसको आप लेगे x square ऐसे ही करेगा एकोपीशेंट आप x को divided by 2 उसका whole square plus or minus x plus 2 whole square और 6 minus 4 ना तो x plus 2 whole square और ये 2 को क्या लिखेगा root 2 का whole square ठीक है पेटा देखो coefficient of divided by 2 4 by 2 is a 2 square कर देगा plus or minus तो ये 4 और ये 4 हो जाएगा तो ये कितना 6 minus 4 है ये हो जाएगा और ये इसमें use हो गए तो बस इतना सा काम करने है और बाद एक छोड़ा सा substitution करना है और आप ना करें तो और अच्छा और कर दें तो सिर्फ मैं एक question में करूंगा इसलिए करूंगा कि आपको थोड़ा डर्न ना रहे x plus 2 को आपने लग दिया t then differentiate कर दिया बोज साइड वित रिस्पेक्ट तो तो आप s और e x dt by dx then this is dx equal to dt then you can replace by t square root 2 का whole square dt अब आपको पता है a square plus x square यह x square plus a square का फॉर्मूला क्या होता है xy2 क्या होता है xy2 t by 2 और अंडर root t square plus root 2 का whole square ना plus a square by 2 अंदर root 2 का whole square upon 2 और बेटा ही क्या हो जगा log log x x की दिखाय क्या है t t square और यह क्या root 2 का whole square plus c plus c और इसको और सुन्दर क्या t की दिखाय क्या लिख सकता है x plus 2 my 2 इतना बड़ा-बड़ा और इसकी value पूरी क्या लेख सकता है x square plus 4 x plus 6 यहीं लेख सकता है और बेटा यह हो जागा 2 और 2 यह cancel हो जागा और यह बन तो बन की जगा क्या लेखेंगे अब कुछ नहीं log और t की जगा लेखेगा क्या x plus 2 और बेटा इसकी जगा लेखेगा इसकी जगा लेखेगा x square plus 4 x plus 6 इसको बन प्लस c this is your answer this is your answer अगले बार मैं x plus 2 को 3 नहीं रखूँगा मैं direct value रखूँगा तो इसके बास सीधर मैं formula लेखूँगा अगर linear function है और coefficient of x equal to 1 है यह आपको समझाने को था इसलिए मैं लिखा अदरवाइस मैं नहीं लिखता है अगर आप एक बार चेक भी कर सकते हैं कि integration of x square plus a square बेटा यह हमें से trick है इसकी याद करने के x by 2 होता है आप है और अंडरूर्ड में यही जो function हुआ ही और plus यह a square by 2 होता है बस यह प्लस में होगा और log e t plus ही होजा है मन्दा x plus something आपको इतना से ध्यान अगला question भी बेटा ऐसी है बस इसमें आप square करेंगे तो बेटा किसी इसका formula ज़रा ही देखें एक इस formula नहीं completing square तो यह 2 square minus 2 square और यह क्या हो जागा x plus 2 का whole square तो बेटा यह बन जाएगा और यह बचेगा 1 1 minus 4 तो यह क्या हो जागा minus 3 तो x plus 2 whole square minus 3 का क्या होगा root 3 का whole square यह होगा 1 minus 4 is a minus 3 root 3 का whole square और इसको आप लिखेगा इसको बेटा लिखेगा x plus 2 का whole square minus root 3 और बस इसके बाद आपका answer ती की जगे आपको लिखने की ज़रूद नहीं x by 2 क्या है x by 2 और अंडर रूड में यह सब कोच x plus 2 whole square और minus root 3 का whole square इसके बाद यहाँ और इसके बाद यह होजागा minus यह square by 2 मला root 3 का whole square upon 2 और यह हो जाएगा log x यह प्लास इसको आप लिखेगा x plus 2 यह सी दे लिखेगा x square plus 4x plus 1 plus c this is your answer ठीके और आप चाहें तो थोड़ा simple करके लिख सकते हैं क्या x plus 2 upon 2 और इसको आप लिखेंगे x square plus 4x plus 1 और इसको आप लिखेंगे x square plus 4x plus 1 और इसको आप लिखेंगे ठीक बटा आगला question देखे 1 minus 4x minus x square question number 5 तो इसको भी आपको completing square करना 1 minus 4x minus x square लिख दिया बटा इसमें से minus commonly x square 4x minus 1 लिख दिया और बटा यह क्या हो जागा x square 4x minus 1 और यह बटा 2 holy square minus 2 का holy square बटा इसको आप solve करेगा तो क्या हो जागा यह minus x plus 2 का holy square और यह हो जागा minus 1 minus 4 यह होगा और यह हो जागा यह minus x plus 2 का holy square minus 5 और बटा यह 5 को आप पैसे भी लेख सकता है root 5 root 5 का holy square यह से लेख सकता है root 5 का holy square और यह minus का multiple तो यह हो जागा root 5 holy square minus x plus 2 का holy square और इसकी जगे value रख दें और डारेक्ट यह formula है बटा यह यही ना x plus 2 बटा इसका formula क्या होता है e square minus x square equal to xy2 xy2 और बटा अंडर रूट 5 यह बटा यह ना और यह क्या हो जागा root 5 x plus 2 xy2 और क्या हो जागा बटा प्लस यह मैनस यह हो प्लस a square by 2 रूट 5 by root 5 का holy square by 2 xy2 और अंडर रूट e square sorry sin inverse x upon a this is the answer this is your answer xy2 e square minus x square plus e square by 2 sin inverse x upon a x square और इसको और सुन्दर चाहे तो आप ऐसे लिख सकते x plus 2 और इसको अंडर रूट में लिखेंगे 1 minus 4 x minus x square और इसको लिखेंगे 5 by 2 sin inverse x plus 2 upon root 5 plus c this is your final answer बटा अगर यह question आ गया तो question number 6 देखेंगे बहुत असान है यार formula based इसको भी आपको क्या कहने perfect square x square plus 4 x minus 4 अब आप क्या करेगा इसको x square plus 4 x minus 5 यह करेगा 2 square minus 2 square कर दें यह formula बन जाएगा x plus 2 का ओल स्कॉर a square b square 2 यह भी और यह 5 और 4 9 और यह हो जागा 3 square 5 4 9 3 square 9 होगा इसको आप इस क्या हो जाएगा आपको मैंने पिछले से पिछला question नहीं किया था आपको मैंने पिछले से पिछला question नहीं किया था है अगर इस मैंने सबस्की महीन सथी स्कॉर बए 2 ती स्कॉर बए 2 और क्या होगा लोग log x plus x plus 2 plus x plus 2 का होल स्कॉर 3 square प्लूस ठीए अब आप अगला स्टेप क्या करेंगे x plus 2 upon 2 अबटा यह होजागा x square plus 4x minus 5 9 by 2 अबटा इसके क्या होजागा log x plus 2 plus क्या होगा x square plus 4x minus 5 plus c this is your final answer this is your final answer टीकि बटा अगर question number 6 आगा है तो question number 7 करेंगे देखें अगला question देखें question number this is 8 है या 9 है मेरे को देखना पड़ेगा x is को 1 plus 3x minus 7 यह 7 है और अगला होगा 8 1 plus 3x minus x square इसको देखेंगे कैसे करेंगे आप बिटा अगेन इसको computing square से आप करेगा 3x करेगे ना इसको आप पहले क्या करेगा minus लेगा x square minus 3x minus 1 यह करेगा इसके बाद क्या करेगा coefficient of x divided यह करेगा minus अब आप क्या करेगा a square b square यह होगा तो इसको minus x minus 3 a square b square 2 यह भी और क्या बचला आप minus 1 और 9 minus 4 9 minus 4 और इसको solve करेगा आप कितना होजागा minus x minus 3 by 2 whole square और यह 4 होजागा तो इसको solve करेगा तो यह पहले आजागा तो इसको लिखेगा 13 upon 2 का whole square minus x minus 3 by 2 का whole square बस इसकी value आप यह पूट कर देगा integration of integration of 13 to 2 whole square minus x minus 3 by 2 ठीक है बस इसका formula है a square minus x square a square minus x square बेटा क्या होता है आप सब जानता है x minus मैं direct answer मैं टी लिखने की जुरूद नहीं हम लोग बहुत question कर चुका ठीक है यह तो बहुत असान है इससे भी बहुत tough tough question हम लोगों नहीं किया तो मैं direct value लिख रहा हूं ठीक है x minus 3 by 2 और a square minus x square बेटा a square और यह क्या हो जगा plus a square by 2 मतला root 13 whole square यह यह a square by 2 a square by 2 sine inverse x upon a x minus और a root 13 upon 2 plus c इसको आगे solve करेगा तो बहुत क्या हो जगा x minus 3 by 2 bracket के अंदर इस पूरे की value लिख देगा 1 plus 3 x minus x square बेटा इसको लिख देगा यह 13 हो जगा यह 2 to 4 हो जगा और नीचे आएगा तो 8 हो जगा 13 by 8 यह होगा ना बेटा यह हो जगा sine inverse इसको solve करेगा तो यह हो जगा 2 x minus 3 यह सीम लेगा 2 और यह 2 cancel होके upon 13 plus 3 this is your final answer this is your final answer बेटा अगर यह question आ गया तो हम question number 8 की तरफ देखेंगे 8th question इसने क्या बोल लगता है देखो आपने बहुत आसान किया बस formula value put की और तो कुछ नया काम कुछ में xy2 sorry यह गलती होगी यहाँ पर क्या होगा xy2 xy2 यह होता ना xy2 और इसको solve करेगा तो इसको भी क्या लेकेगा यह 2x-3 2x-3 और बेटा 2 से 2 क्या होजाएगा cancel 2 से 2 क्या होजाएगा cancel upon 2 यह होगा 2 से 2 cancel होजाएगा तो यह क्या होजाएगा 2x-3 यह upon 2 होगा xy2 this और a square upon 2 sin inverse x upon 1 plus c खतम इतना से कम अगर यह होगा तो question number 8 देखेगा question number 8 में again इसको completing square करना x square plus 3x बेटा इसको क्या करेगा 3 by 2 whole square minus 3 by 2 कि इसको कि आपने x square plus completing square कि कर रहा हूँना तो बेटा यह formula बन जाएगा x plus 3 by 2 a square a square b square 2 ab और minus 3 by 2 का whole square बस इसकी value इसको पूट करने आप इसको कि पूट करेंगे तो क्या होगा x plus 3 by 2 whole square minus 3 by 2 का तो क्या होगा बेटा x square minus a square x square minus a square direct formula क्या होगा x upon 2 यह होगा x by 2 और यह under root x plus 3 by 2 whole square minus 3 by 2 यह ही ना x by 2 x square minus a square बेटाई minus है तो minus a square by 2 3 by 2 whole square upon 2 और बेटाई कि लोग log x plus और इस पूरी की value क्या इस पूरी के x square plus 3 x लिख दे रहाऊ plus c यह ही होगा ना plus c अब बेटाई अगर यह होगा अगला step आप एंसियम लेंगे 2x plus 3 यह cancel हो जागा 2, 2 आपको लिखने के जरूरी नहीं इस पूरी की value में x square plus 3x लिख सकता है बेटा इसकी value के लिख सकता है minus यह हो जागा 9 upon 8 और log और इसकी value यह हो जागा 2x 3 हो जागा ना x upon 3 sorry upon 2 और बेटाई plus x square plus 3x plus c this is your answer this is your answer आपने देखा यह दोनों की question just हमने आपको completing square से standard format में convert के और formula पूट करा then you got answer टीके बटाई then answer थोड़ा बेटाई मेरे को यह 2x 3 यह 2 बेटाई cancel ने होगा यह 2 into 2 यह 4 होगा यह 2x plus 3 upon 2 होगा यह cancel ने होगा 2 into 2 4 होगा यह बेटाई upon 4 होगा तो मुझी लग रहा उसमें भी मैंने mistake कि होगी यह क्या होगा 2x minus 3 यह 2 to cancel ने होगा यह 4 होगा यह क्या होगा 4 sorry बेटा यह मैं short cut के चकर में मैं cancel कर दिया इसमें कर दिया था तो यह cancel होगा 4 यहां भी 4 mistake होगा मैंने सूचा कि साथ यह बन भाई 2 है तो उपर नीचे से 2 to cancel लेकिन 2 cancel होगा यह 2x plus 3 upon 2 होगा यह ऐसी आएगा और into 2 तो यह क्या हो जागा 2 to 4 यह क्या हो जागा 2 to 4 यही मैंने mistake उसमें भी की थी तो यह 4 हो जागा दोना है 4 यहां पर ठीक है बाकी सब कुस सही ठीक है बेटा 1 plus x square upon 9 into dx इसको आप कैसे करेगा डारेक्ट यही फॉर्मूला बस इसको थोड़ा सा काम करने पड़ेगा यह हो जागा 9 x square upon 9 यह करेगा क्योंकि मैंने यह standard formula नहीं लिखा मैंने e square plus x square से का x square plus e square e square minus x square यह पूरा 9 है यह पूरा 9 है इसको अगले step में क्या करेगा बेटा इसको थोड़ा से सेंपल कर देगा यह 3 square यह x square लिख सकता है और नीचे क्या होगा 3 बेटा और थोड़ा सासान हो जागा 1 by 3 को भाने कालेगा और यह हो जागा 3 square x square और a square plus x square का formula आपको पता है क्या होता है x y 2 अंडर root a square x square और बेटा यह 1 by 3 यह mistake मत कर दे न 1 by 3 बाहरा आईगा x y 2 और अगले बेटा प्लस है तो यह क्या होज़ेगा a square by 2 और क्या होगा log x plus अंडर root 3 square plus x square plus c ठीक है और इसको 1 by 3 यह लिखेगा तो यह x y 6 होज़ेगा और यह होज़ेगा and 9 plus x square बेटा होज़ेगा 9 by 2 log x plus 9 plus x square plus c इस यह फाइनल आंसर इस इसला कुश्चन देकें कुश्चन नमटें integration of 1 plus x square dx is equal to 4 option आपके शामने 4 में से कोई एक option बेटा यह सीधा formula होता है क्या formula होता है e square plus x square को इसको आप क्या होता है x y 2 e square x square और बेटा क्या होज़ेगा e square by 2 और क्या होज़ेगा e square log x plus यह होगा 1 plus इन 4 में से option जारा है देखने कौन option नमा 1 x by 2 1 by 2 यह log आ रहा है यह यह आ रहा है ना 1 by 2 1 by 2 log x plus log x this is your पहली option आ गया इस second और third नहीं होगा ठीक है चीदे formula पर based इसने पूछा objective आएगा तो एकी number का हैगा आप कल लेंगे ठीक है और question number अगर यह 10 होगा तो 11 पर देखें बस इसमें थोड़ा से एक step करना है क्या बिटा इसको completing square से इसको standard special form में convert करना है special form में convert क्या होगा इसको क्या गर है plus 4 का square और minus यह coefficient of x को divided by 2 उसका square plus और minus इसको करेगा तो x minus 4 का whole square और वोगा 7 minus 16 और x minus 4 और यह हो जाएगा minus 3 के square बिटा आप बस इतना कर देगा काम और आप का answer आजाएगा बिटा यह formula होता है x square minus a square क्या होता है xy2 इसी type का xy2 और under root same thing x minus 4 whole square minus 3 square और बिटा क्या हो जाएगा minus a square by 2 log log x plus बिटा क्या जाएगा x square minus 8x plus ज़रा देखें यह कौन सा option है यह भी formula पर based question था xy2 xy2 x minus 4 तो आपका sorry x की जगा यहाँ क्या जगा x minus 4 क्या जगा x minus 4 ज़रा देखें पहला option x minus 4 आ रहा यह भी आ रहा यह होगा 9 by 2 यहाँ 9 तो नहीं होगा अगला यह 9 यह plus है x minus 4 आना चाहिए x plus 4 है 3rd देखें 3rd में यह सब कुछ सही है जगें यह 9 की जगा क्या है 3 root 2 तो यह भी नहीं होगा तो option D और D यह एक्जेक्ट यह आ रहा xy4 upon 2 और this equal to minus 9 by 4 लोग तो यह आपका answer फिटा objective question है formula पर based question था आपने direct value put करा then you get answer और यह exercise बहुत अच्छे से complete